इस वक्त हम मौजूद हैं मौके पर, जहां पुलिस ने आधिकारिक तौर पर बताया है कि इसी गेट के जरिए जो अभियुक्त है, आरोपी है, वो अपनी गाड़ी जो कि आई टेन थी उससे अंदर लेके जाता है इस गेट से गाड़ी को। रंजीत, कितना इंच आ रहा है ये?
सिक्सटी फाइव जा रही सिक्सटी फाइव इंच पैंसठ इंच आ रहा है।
पैंसठ इंच आ रहा है यहाँ पे। अगर आप देखेंगे यहाँ पर तो पैंसठ इंच जो है वो इसकी विड्थ आ रही है, तो ये आता है छाछठ इंच।
ये सीधे मीटर है पूरा।
उसके बाद साइड मिरर होते हैं, यानी सत्तर इंच के आसपास जो गाड़ी की विड्थ है वो है। तो कहीं ना कहीं सवाल उठ रहे हैं कि क्या इसी रास्ते से गाड़ी ले जाई गई थी या फिर कहीं ना कहीं इस पूरी थ्योरी में झोल है और डीएम के घर के अंदर से ही इस पूरी गाड़ी को ले जाया गया।
कानपुर में एकता गुप्ता की मर्डर मिस्ट्री का ऐसा खुलासा हुआ है जो आपके दिमाग की नसों को हिला देगा। महिला की हत्या उसके जिम ट्रेनर विमल सोनी ने की, उसकी लाश को कहीं और नहीं बल्कि डीएम आवास के कंपाउंड में ले जाकर गाड़ दिया। जहां महिला की बॉडी दफनाई गई उसकी थोड़ी ही दूर पर डीएम का आवास है। हाई सिक्योरिटी जोन में जिम ट्रेनर ने ऐसा कैसे किया, ये रहस्य अभी भी बरकरार है। कानपुर पुलिस के तमाम बड़े अधिकारी ये कहते नजर आए कि बॉडी को डीएम आवास के परिसर में नहीं दफनाया गया।
ये ऑफिसर्स कॉलोनी है जो डीएम साहब के आवास के जो है पास में है। उस ऑफिसर्स कॉलोनी में एक क्लब है जहाँ पे ये पूर्व में जिम का काम करता था और वहाँ उसका आना जाना था। उसकी चाबी भी जो है संभवतः कभी कभी इसके पास रहती थी। उसमें जो गेट लगा हुआ है सामने का, उस गेट को खोला और गाड़ी को अंदर लिया और अंदर ले जा करके फिर इसने वहाँ डेड बॉडी को गड्ढा खोद करके गाड़ा।
लेकिन पुलिस की इस थ्योरी का फैक्ट चेक करने के लिए UP Tak की टीम पहुंची उसी दरवाजे के पास, जहां से पुलिस ने दावा किया कि आरोपी जिम ट्रेनर विमल सोनी ने अपनी कार अंदर ली थी।
पहले महिला का अपहरण, फिर उसकी हत्या और चार महीने तक पूरी घटना का निस्तारण न कर पाना। इसके बावजूद कानपुर पुलिस ने अपनी टीम को एक लाख रुपए का इनाम देने की बात कही है। जहां एक तरफ ये पूरी घटना अपने आप में एक जघन्य अपराध है, वहीं दूसरी तरफ पुलिस थ्योरी पर भी अब कई सवाल उठना शुरू हो गए हैं। इस वक्त हम मौजूद हैं मौके पर, जहां पुलिस ने आधिकारिक तौर पर बताया है कि इसी गेट के जरिए जो अभियुक्त है, आरोपी है, वो अपनी गाड़ी जो कि आई टेन थी उससे अंदर लेके जाता है इस गेट से गाड़ी, और जहां गड्ढा है, जहां उसने लाश गाड़ी, वहां पर अपनी जो गाड़ी है लगाता है और वहीं से उस पूरी लाश को दफना देता है। क्या दम है पुलिस की थ्योरी में? क्या इतने छोटे से गेट से वो आई टेन गाड़ी अंदर जा सकती है या नहीं? पुलिस का कहना है कि गाड़ी इस गेट से गई थी, ना कि डीएम के आवास वाले गेट से। आपको बताएंगे, हमारे यहाँ सहयोगी हैं, इंची टेप से अगर मैं नापूं यहाँ पर, यहाँ से शुरुआत करते हैं जहाँ से गाड़ी जाने की जो जगह है वो आपको दिखेगी। हमारे सहयोगी रंजय जी भी हैं यहाँ पे, रंजय सिंह, जो दिखाएंगे आपको। रंजय जी, कितना इंच आ रहा है ये?
सिक्सटी फाइव जा रही सिक्सटी फाइव इंच पैंसठ इंच आ रहा है।
पैंसठ इंच आ रहा है यहाँ पे। अगर आप देखेंगे यहाँ पर तो पैंसठ इंच जो है वो इसकी विड्थ आ रही है।
ये सीधे मीटर है पूरा।
अब एक बार आपको फोन पे दिखाएंगे कि जो गाड़ी है जो इस पूरी घटना में यूज हुई उसकी विड्थ कितनी है। सोलह सौ अस्सी एम एम है इस गाड़ी की विड्थ, और इसको अगर सोलह सौ अस्सी को कन्वर्ट करते हैं इंचेस में तो ये आता है छाछठ इंच। उसके बाद साइड मिरर होते हैं, यानी 70 इंच के आसपास जो गाड़ी की विड्थ है वो है, और गेट से अंदर जाने की जो जगह है वो अपने आप में मात्र पैंसठ इंच के आसपास है। तो कहीं ना कहीं सवाल उठ रहे हैं कि क्या इसी रास्ते से गाड़ी ले जाई गई थी या फिर कहीं ना कहीं इस पूरी थ्योरी में झोल है और डीएम के घर के अंदर से ही इस पूरी गाड़ी को ले जाया गया। हमारे साथ हमारे सहयोगी भी हैं रंजय जी। रंजय जी, आप पूरी इस घटना को देख रहे हैं, आप उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में भी थे जहां पे पुलिस ने पूरी थ्योरी रखी, आपने सामने इंची टेप में देखा, क्या लगता है गाड़ी अंदर जा सकती है?
सिर्फ रात से घटना की अगर देखा जाए, इसके परिस्थितियों पर गौर करिए कि रात में पुलिस रात में इसकी खुदाई करने आती है, जबकि शाम को ही दो कल ही आरोपी उनके पकड़ में आ गया था, पुलिस का कहना कि आज पकड़ा है, और इसके बावजूद रात में खुदाई की जाती है। उस खुदाई करने के लिए तीन वो लगे जाते हैं खुदाई करने वाले, उसके बाद चार फीट का गड्ढा खोदा जाता है और डीएम कंपाउंड से ही सौ वाहन जाता है, उसके पति जाते हैं, सारी पुलिस की टीम जाती है। लेकिन ये पुलिस अब सफाई देने में लग गई है कि डीएम कंपाउंड से नहीं था, जबकि गेट उसका डीएम कंपाउंड से अंदर है। उसके बाद आज की कॉन्फ्रेंस में सबसे ज्यादा पुलिस का जोर इस बात पे था कि वो डीएम कंपाउंड नहीं था। सवाल इस बात का है कि हत्या हुई है, हत्यारा पकड़ा गया है, चार महीने कहाँ रहा, ये जांच कब सफाई होना चाहिए एक एक बिंदु की। लेकिन ये पुलिस सफाई देने ज्यादा लगी रही कि डीएम कंपाउंड नहीं था। हो सकता है वो एक बड़े अधिकारी हैं, जिला अधिकारी है, जिला अधिकारी के कैंपस में अगर बॉडी बगल में पाई जाती है, और यहाँ से देखिए सामने अपर जिला जज का घर है, उस आसपास चारों तरफ जज के घर हैं, देखिए सामने।
मैं अपने कैमरा पर्सन को रिक्वेस्ट करूंगा आपको दिखाने पाए।
इसके बाद हर समय वहाँ सिक्योरिटी गार्ड का केबिन बना हुआ है, बगल में ये बाउंड्री के जस्ट बगल में ही डीएम कंपाउंड है, वहाँ पे उनकी पीएससी कार्ड है। इस सवाल कैसे हो सकता है कि सुबह आठ बजे का समय जब अधिकारी मॉर्निंग वॉक पे जाते हैं, आते उनकी सुरक्षा टीमें आती हैं, सुबह निकलने का समय होता है, कैसे संभव हो सकता है? एक दूसरी चीज और भी है कि सामने एक वॉचमैन है जो प्रेस करता है रामू, इससे भी हम लोगों ने बात की अभी, उसका कहना है कि हमारे तो कभी कोई कार अंदर जाते देखा ही नहीं है। पुलिस ये सफाई देखिए ना, आप पुलिस का देखिए, उसने हत्या की, उन्होंने बताया कि तिलक हो गया था, नाराज था, बहुत सी ऐसा होती रहती हैं, लेकिन इस बात में पुलिस का जोर ज्यादा था कि वो डीएम कंपाउंड नहीं था। कल डीसीपी साहब भी आए तो वो सारी टीम उनकी उधर से गई, रात में जो फॉरेंसिक कार थी वो गई है, सौ वाहन गया है वहां से, पुलिस टीम गई है, मुंह बांध के आया है, पति वहां से गया निकला है, लेकिन डीसीपी साहब यहाँ से गए और ये बताने की कोशिश कर रहे थे कि हम देखिए यहाँ से जा रहे हैं सब। तो ये मतलब क्या है
एक इसमें एक लाख रुपए का पुलिस टीम पर जो है वो इनाम भी घोषित करने की बात करी है। आपको क्या लगता है कि जो चार महीने में जब मुकदमा दर्ज हुआ उसके बाद चार महीने तक तलाश करी, उसके बाद महिला मिली नहीं, क्या कार्रवाई पे आपको लग रहा है कि क्या करने की कोशिश में पुलिस?
सिमर, ये लगता नहीं कि पुलिस जो है अपनी जो वर्क केस वर्कआउट किया है उसको सही साबित करने की कोशिश कर रही है, क्योंकि चार महीने पहले जो महिला गायब होती है उसके पति जगह तक उड़ता है, दिल्ली जाता है, सारे अधिकारी उसको खुद कह रहा है कि मैंने चार महीने में सारे कर्म कर लिए, तो पुलिस की निगलेंसी नहीं मानी जाएगी। क्या उसी दिन कर दी, लेकिन पुलिस चार महीने तक कहाँ खोजती रही?
इस तरह आतंकवादी भी आते हैं, वो कोई अपना फ़ोन यूज़ नहीं करते हैं, तो पुलिस का ये तर्क कैसे कि फ़ोन नहीं यूज़ कर रहा था, तो उनको कैसे पकड़ते हैं आप? और फिर ये कोई आम परिवेश परिवेश नहीं है कि यहाँ से कोई आम आदमी जा रहा हो। यहाँ देखिए हम लोग भी आते हैं, यहाँ पे कल बार बार पूछा जाता है, हर ऑफिसर के जजों के बंगले हैं, वो भी संवेदनशील होता है, पद महत्वपूर्ण पद है, डीएम साहब बंगला है, इसके बगल में ऑफिसर कैंपस है, सुबह तो आप सर लोग टहलने आते हैं, खेलते हैं, तो क्या इसको इतनी एक कातिल इतना जीदार कैसे हो सकता है कि मर्डर करे कार में, वो कार लेके उसी जगह आ जाए जहां पुलिस की गार्ड दे लगती हूँ।
वीआईपी एरिया। तो कहीं ना कहीं पुलिस की थ्योरी पर कई सवाल हैं। आज तक की टीम यहां पर मौके पर पहुंची और ये पड़ताल करके दिखाई कि कैसे जो पुलिस दावा कर रही है कि गाड़ी अंदर गई और वहां से जो है पूरी उस लाश को ठिकाने लगाया गया। वास्तव में तो कैमरा पर आपने देखा कि वो पॉसिबल नहीं है। तो दूसरा जो तरीका बचता है वो इकलौता है कि डीएम के घर से अंदर जाकर इसी कैंपस के अंदर लाश को गाड़ना। अब फिलहाल पुलिस की जांच में अब ये सामने आना बाकी है कि कैसे इस पूरी घटना को अंजाम दिया गया। वीडियो जर्नलिस्ट शुभम शुक्ला के साथ सिमर चावला, कानपुर।